Welcome to Learningtube channel. Reasoning में आज हम लोग blood relation chapter यानी रक्त संबंध चैप्टर का पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। ये पार्ट टू पढ़ने से पहले हम लोग इस पार्ट वन में जो चीज़ हम लोग पढ़े थे उसका कुछ रिवीजन कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि हमें सवाल को समझने में आसानी होगी। और पार्ट वन जो लोग अभी तक नहीं देखे हैं वो लोग पार्ट वन देख सकते हैं, क्योंकि वहीं से हमें बहुत सारा जानकारी का यूज यहाँ पे करना पड़ेगा। टाइप वन में जो इस तरह का सवाल आता था उसको हम लोग कैसे बनाते थे, उसके लिए उसको बनाने का जो सबसे बेस्ट अप्रोच वो बताए थे कि अपना पीढ़ी वाले को सबको एक साथ रखना है, अपना पीढ़ी वाले सबको क्या करना है, एक साथ रखना है। और हस्बैंड वाइफ को क्या करना है, इस तरह से इंटर रिलेट करके जो मेल होगा यानी जो हस्बैंड होगा उसको एम से डिनोट कर देना है, जो फीमेल होगा उसको एफ से डिनोट कर देना है। और पिताजी माताजी को अपने से ऊपर रखना है, चाचा चाची को अपने से ऊपर रखना है। और जैसे मान चलिए जिसका पिता जो होगा उसको जस्ट उसके ऊपर रखना है। जैसे अगर इस व्यक्ति, ये व्यक्ति ए है, अगर ए का पिता बी बोला जाए तो बी को जस्ट ए के ऊपर रखना है, ठीक है। यानी पिताजी माताजी चाचा चाची को अपने से एक पीढ़ी ऊपर रखना है, दादा दादी को अपने से दो पीढ़ी ऊपर रखना है, बेटा बेटी को अपने से एक पीढ़ी नीचे रखना है, और पोता पोती को अपने से, पोता पोती नाती सबको अपने से दो पीढ़ी नीचे रखना है, ठीक है। इसी, इसी कंडीशन का यूज करके हम लोग टाइप वन का सवाल को हम लोग पार्ट वन में देख चुके थे, और आज भी हम लोग पहले कुछ रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टाइप के सवाल को ओर आएंगे। पहले हम इसके कंडीशन को लिख लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगे सवाल पे सवाल को बनाएंगे। इसमें बोला गया कि ए जो है वो सी का पिता है, यानी ए अगर सी का पिता है तो ए को सी के जस्ट ऊपर रखेंगे, और ए पिता है तो ए को एम से डिनोट कर देंगे। अब सी के बारे में नहीं बोला गया कि वो बेटा है या बेटी है, अब इसको ना तो एम से डिनोट कर सकते ना तो एफ से डिनोट कर सकते हैं, यानी इसके बारे में अभी सी के जेंडर स्पष्ट नहीं है। नेक्स्ट है किंतु सी उसका पुत्र नहीं है। अगर सी उसका पुत्र नहीं है तो इसका मतलब सी उसका पुत्री हो जाएगी, यानी अब स्पष्ट हो गया कि सी जो है वो लड़की होगी क्योंकि पुत्र नहीं है तो पुत्री हो जाएगी। ई सी की पुत्री है, अगर ई सी की पुत्री है तो सी के जस्ट नीचे हम किसको रखेंगे, ई को रखेंगे, और पुत्री है तो एफ से डिनोट कर देंगे, यानी फीमेल को एफ से डिनोट कर देना है और मेल को एम से डिनोट कर देना है। एफ ए की पत्नी है, अगर एफ जो है ए की पत्नी है तो पति पत्नी को हम लोग इस तरह से इंटर रिलेट कर देते हैं। एफ जो है वो ए की पत्नी है और ये एफ फीमेल है तो इसको भी हम लोग फीमेल से डिनोट कर देते हैं। अब नेक्स्ट है कि बी सी का भाई है। देखिए अगर बी सी का भाई है और सी का पिता ए है तो बी का भी पिता ए हो जाएगा। अगर सी की मम्मी एफ है तो बी की भी मम्मी एफ हो जाएगी, क्योंकि ये दोनों भाई बहन हैं, बी सी का भाई है। उसके बाद बोला डी बी का पुत्र है, अगर डी बी का पुत्र है तो बी के जस्ट नीचे डी को रखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या स्पष्ट हो रहा है, सी का पुत्र ई है क्योंकि सी के जस्ट नीचे है, यहाँ पुत्री, और बी का पुत्र डी है तो डी को बी के जस्ट नीचे लिखेंगे।
अब नेक्स्ट बोला है जी बी का स्पाउज है। स्पाउज मतलब क्या होता है? स्पाउज इसका मतलब होता है पति पत्नी, पति पत्नी, ये हो जाएगा पति पत्नी, स्पाउज पति पत्नी। अगर डी जी जो है बी का स्पाउज है तो इसका मतलब जी और बी जो है हस्बैंड वाइफ होगा, और बी के बारे में बोला गया ये मेल है तो इसका मतलब जी फीमेल हो जाएगा। एच जी का पिता है, यानी अगर एच जो है एच जी का पिता है तो एक मिनट यहाँ पे सबसे पहले आते हैं जी बी स्पाउज है ना, तो जी जो है बी स्पाउज है तो इसका मतलब जी अगर मेल है तो एच फीमेल हो जाएगी, जी मेल है तो सॉरी बी मेल है तो एच फीमेल हो जाएगी। अब बोला गया कि एच जी का पिता है, अगर एच जी का पिता है तो जी के जस्ट ऊपर में एच को रखेंगे, एच जी का पिता है। अब हम सारा जितना भी स्टेटमेंट दिया गया था सभी स्टेटमेंट का यूज कर लिए। अब हम लोग सवाल पे आते हैं, डी का ग्रैंड मदर कौन है, यानी दादी कौन है डी का। देखिए डी के पिता का माँ, डी के पिता का माँ कौन हो जाएगी? दादी, यानी इसका जो डी का जो दादी होगी वो एफ हो जाएगी, यानी इस सवाल का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट एफ का पुत्र कौन है? देखिए एफ का पुत्र कौन है, देखिए एफ है यानी एफ के नीचे में सी और बी, यानी एफ का संतान सी और बी है, सी तो पुत्री है, बी पुत्र है, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसीलिए बोले थे कि जो पुत्र पुत्री या जो भी होगा उसको नीचे रखना है, मम्मी पापा को ऊपर रखना है, दादा दादी को दो पीढ़ी ऊपर रखना है, बेटा बेटी को एक पीढ़ी नीचे रखना है और पोता पोती को दो पीढ़ी नीचे रखना है, और हस्बैंड वाइफ को इस तरह से इंटर रिलेट कर देना है। इससे क्या होगा कि सवाल बहुत ही ईजीली बन जाएगा। अब जैसे कुछ एक सवाल और देख लेते हैं इस टाइप के सवाल को। बी डी की माँ है तो बी को ऊपर रखेंगे डी के, और बी माँ है तो इसको एफ से डिनोट कर देंगे। डी बी की पुत्री नहीं है, अगर डी बी की पुत्री नहीं है तो इसका मतलब डी जो है बी का पुत्र हो जाएगा। ए एम का पुत्र है, ए एम का पुत्र है, ये स्टेटमेंट अभी इस यहाँ पे नहीं आ रहा है, इसीलिए हम इसको साइड में रख लेंगे। अभी ए एम का पुत्र है उसको अभी रहने देते हैं, इस स्टेटमेंट को अभी रहने देते हैं। ए जी का भाई है, ए जी भी अभी कहीं पे नहीं आ रहा है तो इसीलिए इसको भी हम लोग रहने देते हैं अभी। अब यहाँ पे जी डी की बहन है, यानी इसका जो जी डी की बहन है ये डी यहाँ पे चर्चा किया गया है, तो ये स्टेटमेंट को हम लोग पहले ले लेते हैं। देखिए ए एम का पुत्र है इसलिए नहीं लिए, ए जी का भाई है इसलिए नहीं लिए, क्योंकि ए एम जी का जो चर्चा है इस यहाँ पे नहीं है, इसलिए ए जी को पहले नहीं लिए। यानी पहले जो रिलेशन रखेंगे उस रिलेशन से जो डायरेक्ट रिलेशन मिल रहा होगा पहले उस स्टेटमेंट को ले लेंगे। यहाँ पे बोला गया जी डी की बहन है तो यानी डी अगर यहाँ पे है तो जी को इसके साथ में रखेंगे क्योंकि भाई बहन को साथ में रखते हैं और ये फीमेल हो जाएगा।
अब नेक्स्ट आते हैं, ए जी का भाई है, अगर ए जी का भाई है तो यानी ए को इसके साथ रखेंगे, मेल हो जाएगा ये, और ये तीनों बी का ही संतान होगा क्योंकि ये तीनों भाई है और डी की मम्मी अगर बी है तो जी की भी मम्मी बी हो जाएगी और ए की भी मम्मी बी हो जाएगी। अब बोला ए एम का पुत्र है, अगर ए एम का पुत्र है और बी उसकी मम्मी है तो यानी एम जो है ए का पिताजी हो जाएंगे, मेल हो जाएंगे, और ये दोनों पति पत्नी हो जाएगी क्योंकि ए की माँ बी है और ए के पिता एम है, तो इसका मतलब ये दोनों पति पत्नी हो जाएंगे। अब जो भी रिलेशन निकालना है हम लोग इसी डायग्राम से निकालेंगे। क्या बोले, एम और जी के बीच क्या संबंध है, यानी एम और जी के बीच क्या है, यानी एम पिताजी है और जी बेटा है, यानी ये फीमेल है ना, बेटी, पिता पुत्री का संबंध हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ये फीमेल है तो पिता पुत्री, एम और जी में पिता और पुत्री का संबंध हो जाएगा। अब नेक्स्ट बोला गया कि बी डी ए के बारे में कौन सा कथन सत्य है, यानी बी डी और ए के बारे में कौन सा कथन सत्य है। देखिए ये बी नंबर ऑप्शन सत्य हो जाएगा क्योंकि ये जो बी है वो डी और ए से बड़ी होगी, क्योंकि मम्मी है तो ऑफ कोर्स दोनों से बड़ी होगी, यानी जो बी है वो डी और ए से बड़ी है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस कथन का, ये जो कथन है बी वो सही है। अब जैसे एक सवाल और प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टाइप के सवाल की ओर मूव करेंगे। इसमें है कि एम एन का भाई है, तो अगर एम जो है एन का भाई है तो एम को मेल बना देते हैं, और एन फीमेल है कि मेल है अभी इसके बारे में जिक्र नहीं किया गया है, इसीलिए हम इसको जेंडर जब तक स्पष्ट ना हो तब तक उसको मेल और फीमेल से डिनोट नहीं करना है। एम के बारे में स्पष्ट है कि एम भाई है तो एम को मेल से डिनोट कर देंगे, लेकिन एन के बारे में स्पष्ट नहीं है कि क्योंकि भाई का भी बहन होता है और बहन का, सॉरी ये भाई का भी भाई होता है और बहन का भी भाई होता है, तो इसका मतलब ये भाई है या बहन है ये अभी स्पष्ट नहीं है। नेक्स्ट है बी एन का भाई है, एन का भाई बी है तो इसको सेम पीढ़ी साथ में रखते हैं, बी भी उसका भाई है तो बी का जेंडर स्पष्ट है, बी को मेल कर देते हैं। एम डी का भाई है, एम अगर डी का भाई है तो डी के बारे में, डी एम भाई है तो एम को मेल कर देंगे, एम भाई है तो एम को मेल कर देंगे, लेकिन डी के बारे में अभी जेंडर स्पष्ट नहीं हो पाया है, इसलिए डी का जेंडर अभी स्पष्ट नहीं कर पाएंगे। अब बोला गया कि निम्नलिखित कथन में से कौन सा निश्चित रूप से सत्य है, यानी अब जो कथन हंड्रेड परसेंट निश्चित रूप से सत्य है उसको लेना है। पहला कथन दिया गया एन बी का भाई है, क्या एन बी का भाई है, इसका जेंडर स्पष्ट है ही नहीं तो आप कैसे कह सकते हैं ये भाई है कि बहन है, यानी ये कथन निश्चित रूप से सत्य नहीं हो सकता है। एन डी का भाई है, अगर एन, एन का जेंडर स्पष्ट ही नहीं तो आप कैसे कह सकते हैं कि एन डी का भाई है कि बहन है, इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट जो है हंड्रेड परसेंट सही नहीं है, निश्चित रूप से सत्य नहीं है, क्योंकि जब तक जेंडर स्पष्ट नहीं हो जाता तब तक हम लोग नहीं कह सकते कि वो भाई है या बहन है।
अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन, एम बी का भाई है। एम का जेंडर स्पष्ट है कि वो मेल है, तो ये एम बी का भाई है, ये कथन हंड्रेड परसेंट सत्य है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। तो टाइप ए में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। अब टाइप दो में जैसे ये सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है, ये सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। टाइप दो, अब हम लोग टाइप दो में आते हैं और टाइप दो में आपको किस तरह से सवाल पूछा जाएगा। जैसे आप एक महिला दूसरी महिला को बोलेगी कि महिला के बारे में बताएगी, जिक्र करेगी, उसके बाद उस दोनों महिला में रिलेशन पूछा जाएगा। या फिर चित्र की ओर इशारा करते हुए कोई व्यक्ति कुछ बोलेगा कि ये जो चित्र है मेरे पिता के, जो भी रिलेशन में होगा वो इशारा करके बोलेगा और उसके बाद चित्र और व्यक्ति में रिलेशन निकालने को बोला जाएगा। यानी टाइप दो में हम इस तरह के सवाल हम लोग कैसे बनाएंगे वो अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखने वाले हैं। जैसे टाइप दो में कुछ इस तरह से सवाल पूछे जाते हैं और ये लगभग हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं और इसमें बहुतों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है और वो प्रॉब्लम आज क्लियर हो जाएगा। जैसे इसमें है कि अपने से आगे बैठी महिला की ओर देखते हुए अमित ने कहा वह मेरे पत्नी के पति की बहन है। ठीक है, तो इस तरह का सवाल जब भी बनाना है तो सबसे पहले ये देखिए बोल कौन रहा है, अमित बोल रहा है, किसके बारे में बोल रहा है, महिला के बारे में बोल रहा है। अमित बोल रहा है वह मेरी पत्नी, तो पहले जो बोलता है उसका रिलेशन लीजिए, पहले इस वह को छोड़ दीजिए। मेरी पत्नी के पति, तो यानी अमित बोल रहा है तो यानी अमित अपने बारे में बोल रहा है कि अमित के पत्नी यानी फीमेल, इसका पत्नी हस्बैंड वाइफ को हम इस तरह से इंटररिलेट कर देते हैं। अमित के पत्नी के पति कौन हो जाएगा, अमित खुद हो जाएगा। अमित के पत्नी के पति अमित खुद हो जाएगा। अमित के पत्नी के पति की बहन यानी अमित का ही बहन होगा, और कौन है वह, वह मतलब महिला, महिला जो है वो अमित के पत्नी के पति अमित खुद का बहन है। अब बोला गया कि उस महिला से अमित का क्या संबंध है, यानी वह महिला जो है वो अमित की बहन है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगर बहुत लोग क्या करते हैं यहाँ पे अपने में इसको रिलेट करके, यानी अपने में अपने में लेकर, यानी अपने रिलेशन में लेकर इसको रिलेट करके बना लेते, वो भी सही है, लेकिन कहीं कहीं अपने में रिलेट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। इसीलिए जिस तरह से हम लोग टाइप वन के सवाल को बनाए थे उसी तरह से टाइप दो के सवाल को भी बनाएंगे, और टाइप तीन में भी आगे बहुत सारा सवाल आता है उसको भी हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए, यानी एक व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा, इशारा करते एक आदमी ने एक औरत से कहा, एक व्यक्ति को इशारा करते हुए एक आदमी ने एक औरत से कहा, यानी आदमी बोल रहे हैं तुम्हारे पिता की इकलौती पुत्री, यानी किसके पिता, देखिए औरत को बोल रहा है तो इसका मतलब औरत के पिता जो होगा यानी औरत के पिता को औरत के जस्ट ऊपर रखेंगे, और तुम्हारे पिता की इकलौती पुत्री यानी औरत खुद हो जाएगी, पुत्री इसकी माता है, किसकी, उस व्यक्ति की माता है, व्यक्ति को इशारा करके बोला है ना, यानी औरत के पिता का जो इकलौती पुत्री औरत खुद हो जाएगी, यानी इस व्यक्ति की माता है, इसका मतलब व्यक्ति, व्यक्ति की माता है तो व्यक्ति को इस औरत के जस्ट नीचे लिख देंगे। वह औरत उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, यानी यह जो औरत है व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, यानी औरत व्यक्ति की माँ है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से अगर डायग्राम बना के सवाल को बनाते हैं तो बहुत ही ईजिली आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। अब जैसे नेक्स्ट सवाल देखते हैं। राम ने एक व्यक्ति के चित्र को देखते हुए कहा, यानी राम बोल रहा है किसको, व्यक्ति के चित्र की ओर देखते हुए, यानी किसी तस्वीर को देखते हुए राम बोल रहा है। उसकी माँ, पहले इसको रहने देते हैं, जो बोल रहा है उसका रिलेशन लेते हैं। मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है, यानी राम के, मेरे मतलब क्या, राम बोल रहा है तो राम अपने बारे में बोल रहे हैं, राम के पिता और मेरा कोई भाई बहन नहीं है, यानी राम के पिता का पुत्र राम खुद हो जाएगा, क्योंकि इसका तो कोई भाई बहन है ही नहीं। राम के पिता का पुत्र की पत्नी, यानी इसका पत्नी, इसको एक हस्बैंड वाइफ को इस तरह से इंटररिलेट कर देते हैं, यानी उसकी जो माँ है मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है, यानी मेरे पिता के पुत्र की पत्नी मेरी पत्नी हो जाएगी, और मेरी पत्नी कौन है, उसकी माँ है, यानी जो तस्वीर में व्यक्ति है तस्वीर वाले व्यक्ति की माँ है ये, ठीक है, यानी राम की जो पत्नी है तस्वीर वाले व्यक्ति की माँ हो रही है। तो राम किसका चित्र देख रहा है, तो राम के पत्नी का जो बेटा होगा राम का भी बेटा हो जाएगा, तो यानी राम किसका चित्र देख रहा है, अपने पुत्र का चित्र देख रहा है। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसको पहले खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसके बाद आप वीडियो देख सकते हैं। अतिथियों को आशा का परिचय कराते हुए भास्कर ने कहा, यानी आशा का परिचय करा रहा है और भास्कर बोल रहा है। उसके पिता, पहले इसको रहने देते हैं, पहले जो बोल रहा है उसके बारे में लेते हैं। मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं, मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं, यानी भास्कर बोल रहा है, यानी भास्कर के पिता का इकलौता पुत्र भास्कर खुद हो जाएगा। और ये भास्कर कौन है, उसके पिता, यानी आशा के पिता है भास्कर, आशा के पिता। तो इसका मतलब क्या बोल, अब क्या बोला जाए, आशा भास्कर से किस प्रकार संबंधित है, यानी आशा जो है भास्कर से किस प्रकार संबंधित है, भास्कर की बेटी हो जाएगी, यानी पुत्री। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसको फिर से समझिएगा एक बार अच्छे से फिर से बता देते हैं।
अतिथि को आशा का परिचय कराते हुए भास्कर ने कहा, ठीक है, भास्कर बोल रहा है आशा का परिचय कराते हुए, उसके पिता, पहले आशा के पिता के बारे में बोल रहे हैं, अब इसको रहने देते हैं, मेरे पिता के इकलौता पुत्र है। अगर भास्कर के पिता का इकलौता पुत्र भास्कर खुद हो जाएगा, और ये भास्कर कौन है, उसका पिता है, यानी आशा का पिता है, तो इससे स्पष्ट हो गया कि आशा जो है वो भास्कर की पुत्री हो जाएगी। इस सवाल का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगर इस डायग्राम से बनाते हैं तो बहुत ईजिली सॉल्व कर पाएंगे आप। अब जैसे नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तस्वीर में एक महिला का चित्र दिखाते हुए एक आदमी कहता है, यानी महिला का चित्र दिखाते हुए आदमी बोल रहा है, बोलने वाला कौन है, आदमी, और महिला का चित्र को दिखाते हुए उसकी माँ की माँ, इसको रहने देते हैं, मेरे पिताजी की माँ है, यानी आदमी के पिताजी की माँ, ये फीमेल, सॉरी, आदमी के पिताजी की जो माँ है वो कौन है, उसकी माँ की माँ, यानी दो पीढ़ी ऊपर जाना है तो हम यहीं से शुरुआत करते हैं, यानी उस औरत यानी उस महिला के जो मम्मी होगी उसकी मम्मी ये होगी। आदमी के पिताजी की जो माँ है ये महिला के माँ की माँ है, ठीक है। इसका मतलब ये जो महिला ये होगी इसका एक पुत्र ये हो जाएगा और ये पुत्री हो जाएगी, ये पुत्र हो जाएगा और ये पुत्री, क्योंकि ये मेल है। तो क्या बोला जा रहा है, उस आदमी का चित्र में दिखाई गई महिला से क्या रिश्ता है, यानी आदमी जो है महिला से क्या रिश्ता है, तो ममेरा भाई हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि इसकी यानी जो ये थी इसका एक बेटा है और ये एक बेटी है, इसके बेटा का बेटा ये हो गया, इसके बेटी के बेटी ये हो गया, इस यानी इस दोनों में जो रिलेशन होगा वो भाई बहन का यानी ममेरा भाई बहन का हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सागर ने मोहन का परिचय कराते हुए कहा, यानी सागर मोहन का परिचय कराते हुए बोल रहे हैं, वह उसकी दादी माँ के इकलौते पुत्र के इकलौते साले का भांजा है। देखिए वह उस इसको रहने देते हैं, उसकी दादी माँ के, यानी किसका, सागर ने मोहन का परिचय कराते हुए बोल रहा है ना, सागर मोहन का परिचय कराते हुए यानी मोहन के बारे में बोल रहा है कि उसकी दादी माँ, यानी मोहन के दादी माँ कौन हो गई, यानी मोहन के पिताजी के मम्मी मोहन की दादी हो जाएगी, यानी उसकी दादी माँ के इकलौता पुत्र, इकलौता पुत्र कौन हो जाएगा, मोहन के पिताजी हो जाएंगे, इकलौते पुत्र के इकलौते साला, यानी इकलौता पुत्र का इकलौता साला, यानी इसका साला कौन होगा, यानी इसके पत्नी का भाई इकलौता साला, यानी क्या बोला जा रहा है, उसकी दादी माँ के इकलौता पुत्र है। मोहन का दादी माँ कौन हो जाएगा, मोहन के पिताजी के मम्मी मोहन की दादी होगी। मोहन के दादी माँ के इकलौता पुत्र कौन हो जाएगा, मोहन के पिताजी। मोहन के पिताजी का साला कौन हो जाएगा, इन पहले मोहन के पत्नी बना, अच्छी सॉरी मोहन के पिताजी का पत्नी बना देंगे, उसका भाई बना देंगे, यानी मोहन का साला हो गया, मोहन के पिताजी का साला हो गया। साले का भांजा है। अब इसका भांजा कौन है, इसका भांजा कौन है, सागर है। वह जो है उसका भांजा कौन है, वह है, वह कौन, सागर है। ठीक है, तो इसका भांजा सागर कैसे हो गया, यानी इसके बहन का बेटा होगा, यानी जो इसके बहन का बेटा मोहन भी है और इसके बहन का बेटा सागर भी हो जाएगा। तो इसका मतलब मो-, मोहन और सागर में क्या चीज़ का संबंध आएगा, अपना भाई का संबंध आएगा, ममेरा भाई का संबंध नहीं। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। तो डायग्राम, इसको अगर हम डायग्रामेटिकली बनाते हैं तो बहुत ही ईजीली आप सॉल्व कर पाएंगे, बशर्ते कि आपको खुद से पचास सवाल चालीस सवाल प्रैक्टिस खुद से करना है। किसी भी बुक से आप कीजिए, लेकिन खुद से जब तक आप प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा तब तक इस तरह के सवाल में आप हमेशा फंसिएगा। दो तीन सवाल हम लोग और प्रैक्टिस करेंगे। एक आदमी ने एक महिला से कहा, यानी आदमी महिला से बोल रहे हैं, आपके भाई का एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, यानी महिला के, महिला के भाई दोनों को साथ में रखेंगे, भाई बहन को साथ में रखा जाता है, का जो एकमात्र पुत्र है, भाई का एकमात्र पुत्र, आपके भाई का एकमात्र पुत्र मेरे पत्नी का भाई है। अगर मेरा पत्नी यानी आदमी, आदमी न बोल रहा है, यानी आदमी के पत्नी, यानी आदमी के पत्नी फीमेल का भाई, यानी पत्नी को इधर इसलिए बनाए ताकि ये दोनों भाई बहन को एक साथ रखे। अगर आदमी का भाई रहता तब हम आदमी को इधर बनाते हैं, लेकिन उसके पत्नी का भाई है तो इसलिए पत्नी को इधर बनाए ताकि ये पता चले ये जो व्यक्ति है इसके इस इसके भाई हैं, ना कि इस आदमी का भाई है। अब बोले उस वह महिला उस आदमी की पत्नी से किस प्रकार संबंधित है। देखिए इससे पहले वाले सवाल में जिस जिस का जिक्र किया जाता है, यानी सागर और मोहन का जिक्र किया गया तो सागर मोहन के बीच में ही रिलेशन पूछा जाता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं दिया गया है। यहाँ पे बोला गया है कि वह महिला उस आदमी की पत्नी से किस प्रकार संबंधित है, यानी ये जो महिला है ये आदमी की पत्नी है, इससे रिलेशन निकालना है, यानी इस महिला का इससे रिलेशन निकालना है। तो बहुत ही ईजीली सॉल्व कर पाएंगे, इसमें कुछ है नहीं। देखिए ये जो महिला इसका भाई हो गया, ये इसके पिताजी हुए, तो इसका मतलब इस महिला का भी तो पिता होगा ना। अपने भाई का पिता कौन होता है, उस महिला का भी पिता हो जाएगा, यानी मैं इसके पिता का बहन कौन हो जाएगा, यानी इसकी बुआ हो जाएगी।
यानी आदमी के पत्नी, पत्नी जो होगी, पत्नी का उस महिला से क्या संबंध है, बुआ का। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर। देखिए इस इसका ये भाई है, ये भाई का जो पिता होगा यानी इसका भी पिता हो जाएगा, और इसके पिता की जो बहन होगी, भाई बहन को साथ में रखते हैं ना, तो यानी इसका बुआ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। तो डायग्रामेटिकली आपको बनाना है, बहुत ही ईजीली आप सॉल्व कर पाएंगे। ये सवाल हम खुद से प्रैक्टिस के लिए देते हैं, इस सवाल को खुद से प्रैक्टिस कर लेना, ये ज़्यादा हार्ड सवाल है नहीं, इसलिए इसको खुद से प्रैक्टिस कर लेना। और ये सब सवाल जितने भी सवाल यहाँ पे लिए गए हैं सभी प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं। अब ये सवाल हम एक देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे कुछ सवाल प्रैक्टिस के लिए दे देंगे। इसमें बोला एक व्यक्ति ने अपने से आगे एक लड़के को दिखाया और कहा कि वह मेरे पत्नी की भाभी का पुत्र है। यानी व्यक्ति जो है एक लड़का के बारे में बोला कि वह जो है लड़का मेरे पत्नी की भाभी। अब देखिए कोई व्यक्ति है, व्यक्ति की पत्नी यानी व्यक्ति की पत्नी यानी फीमेल कर दें, व्यक्ति के पत्नी की भाभी। अब पत्नी का भाभी कैसे बनाना है कि यानी इसके जो पत्नी है इसका पहले एक भाई बना देते हैं और इस भाई की जो है वो बीवी बना देते हैं। अब ये जो है इस व्यक्ति के पत्नी का भाभी हो गया, भाभी का पुत्र जो है इस भाभी का पुत्र है वो, वो लड़का, यानी वो जो लड़का है वो इस व्यक्ति के पत्नी के भाभी, भाभी बनाने के लिए पहले भाई बनाना पड़ेगा, फिर उसकी पत्नी बनाना पड़ेगा, भाभी का पुत्र है ये लड़का। किंतु मैं अपने माता पिता का एकमात्र संतान हूँ, यानी जो व्यक्ति है वो अपने माता पिता का एकमात्र संतान है। अब क्या चीज़ सवाल पूछा गया, मेरे पुत्र का उससे क्या संबंध होगा, यानी मेरे पुत्र का इस लड़का से क्या संबंध होगा। ठीक है, यहाँ पे व्यक्ति और लड़का के बीच नहीं पूछा गया, इस व्यक्ति के पुत्र का और लड़का से क्या संबंध होगा। अगर डायग्रामेटिकली बनाते हैं तो आप स्पष्ट हो जाएगा कि ये दोनों सेम पीढ़ी में जा रहा है, ये दोनों सेम पीढ़ी में जा रहा है, इसका मतलब भाई भाई का ही संबंध होगा और अपना भाई तो हो नहीं सकता क्योंकि ये किसी और का पुत्र है, यानी ये किसी और का पुत्र है और ये किसी और का पुत्र है, तो अपना तो भाई हो नहीं सकता है, तो चचेरा या मेरा भाई। आप डायरेक्ट भी सोच सकते थे, वैसे ये भी देख सकते थे मेरे पुत्र का उससे क्या संबंध है, इसका जो पुत्र है इससे क्या संबंध होगा। जैसे मम्मी, यानी ये इसका जो पुत्र है इसकी मम्मी के भाई का बेटा कौन हो जाएगा, मेरा भाई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अब ये सवाल भी खुद से प्रैक्टिस कर लेना है, ये सवाल खुद से इजी सवाल है, आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए, डायग्रामेटिकली बनाइए, बहुत ही ईजीली आप सॉल्व कर पाएंगे।
अब इसमें चार पाँच क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन जो है वो खुद से प्रैक्टिस करने के लिए दिया गया है। इस पांचों क्वेश्चन को खुद से प्रैक्टिस कर लेना है, जिससे क्या होगा कि आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। अगर आपके पास कोई बुक है तो बुक खोल के उस बुक से आप डायग्रामेटिकली, यानी जिस तरह से बताया गया है उसी तरह से डायग्राम के माध्यम से आपको ये सवाल खुद से प्रैक्टिस करना है। अगर इस तरह के सवाल आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में इस तरह के सवाल बनाने में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये तेरह नंबर जो सवाल है वो हम बता देते हैं, उसके बाद फिर आप लोग खुद से बाकी चार सवाल प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एक महिला ने एक फोटोग्राफ की ओर इशारा करते हुए कहा, यानी महिला फोटोग्राफ की ओर इशारा करते हुए, यानी चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा, इस व्यक्ति के पुत्र की बहन, यानी जो चित्र में व्यक्ति है, चित्र में जो व्यक्ति है, चित्र में जो व्यक्ति है उसके पुत्र का बहन, यानी चित्र वाले, चित्र में जो व्यक्ति उसकी पुत्री हो जाएगी, बहन मेरी सास है। ठीक है, अब मेरी सास ये है, इसको सास बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले इसका बेटा बनाना पड़ेगा, बेटा, और उसकी पत्नी बनाना पड़ेगी, ये महिला हो जाएगी। इसको सास बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसका बेटा बनाना पड़ेगा और फिर उसकी पत्नी बनानी पड़ेगी, यानी ये महिला जो है इसका, तभी ये जो है इसका सास हो पाएगा। अब आते हैं सवाल क्या बोला, फोटोग्राफ में दिखाए गए व्यक्ति, यानी फोटोग्राफ में जो दिखाया गया व्यक्ति, ये जो चित्र वाला व्यक्ति है, उस महिला के पति से क्या संबंध है, यानी महिला के बारे में नहीं बोला जा रहा है, महिला के पति से क्या संबंध है। देखिए महिला का जो पति नहीं, इससे क्या संबंध है, इससे क्या संबंध है ये चित्र वाले व्यक्ति का। अब देखिए यानी इस, ये जो देखिए चित्र वाले का बेटी का बेटा हो गया ये, यानी इसका नाती हो गया, यानी उस महिला का जो पति है वो चित्र वाले व्यक्ति का नाती हो गया, यानी इस सवाल का जो आंसर होगा नाती, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। दो शब्द यूज किया जाता है, एक देवता, ये नाती को बोला जाता है, और देवती ये नतनी को बोला जाता है, सॉरी नतनी को बोला जाता है, ये देवती नतनी को बोला जाता है और देवता नाती को बोला जाता है। ठीक है, बाकी दो सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। टाइप थ्री में कुछ इस तरह के सवाल आते हैं। टाइप थ्री में यानी बोल दिया जाएगा ए प्लस बी का अर्थ होता है ए बी का पिता, ए गुना बी का अर्थ होता है ए बी की बहन है, इस तरह से सवाल दे दिया जाएगा। और फिर कुछ यानी पहले कुछ आपको इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा, फिर उसकी उस इंस्ट्रक्शन पे आपको नीचे चार या पाँच सवाल दिया जाएगा। यानी रेलवे में बात करें तो रेलवे में इस इंस्ट्रक्शन पे दो से तीन सवाल मिलेंगे आपको। अगर एसएससी में बात करें तो एसएससी में इस इंस्ट्रक्शन पर एक सवाल दिया जाएगा, यानी इस, इस इंस्ट्रक्शन पर एक सवाल एसएससी में दिया जाता है। और इंस्ट्रक्शन देकर दो या तीन सवाल रेलवे में पूछा गया था पिछले बार NTPC में। बाकी बैंक में आपको चार से पाँच सवाल इस इंस्ट्रक्शन पे मिलेगा। तो इस तरीके के सवाल को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।
आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.